Hello friends, welcome to my channel. एक बार फिर व्रत की तैयारी, गुरुवार का दिन है और गुरुवार को मेरा व्रत रहता है। तो बुक वगैरह मैंने निकाल के रख लिए हैं, फ्रूट्स वगैरह रख लिए हैं मैंने, सारी तैयारियां कर लिए हैं और पीले फूल भी मैंने तोड़ लिए हैं ब्लू फूल के साथ साथ। और सबसे पहले तो शिवलिंग पर मैं जल चढ़ाऊंगी और शिवलिंग को तो वैसे भी मैं रोज़ नियम से जल चढ़ाती हूँ। तो बस सबसे पहले शिव जी को अच्छे से नहलाकर जल चढ़ाकर अभिषेक करके और बाकी सब भगवानों को भी मैं रख लेती हूँ, जैसे हनुमान जी हैं, मीनाक्षी देवी है जिनके हाथ में तोता है, वैष्णो देवी है और बालकृष्ण है। और गणेश जी जो हैं उनको भी रख लेती हूँ मैं, सबको रख लेती हूँ एक साथ और सबको अभिषेक कर लेती हूँ जल से। तो ये तो मैं नियम से ही करती हूँ। उसके बाद इन पे मैं चंदन वगैरह चढ़ाती हूँ, कुमकुम चढ़ाती हूँ, देवी जी को कुमकुम लगाती हूँ और जो शिव जी हैं उनको चंदन से उनका टीका करती हूँ, बालकृष्ण को भी मैं चंदन से ही टीका करती हूँ, फिर अक्षत वगैरह चढ़ाती हूँ। तो जल से चढ़ाने के बाद मैं दूध से अभिषेक कर रही हूँ इन पे। तो सारे भगवानों को मैं दूध से नहला देती हूँ अच्छे से, तो अच्छे से साफ़ हो जाते हैं ये, दूध से अच्छे से अभिषेक कर लेती हूँ। और दूध का महत्व भी बहुत है, तो दूध से बोलते हैं कि अभिषेक कर लो आप कच्चे दूध लेके सुबह सुबह, कई बार भूल भी जाती हूँ और कई बार याद रहता है तो दूध से मैं अभिषेक कर लेती हूँ, पर जल से तो नियम से मैं करती हूँ। तो अच्छे से सारे भगवानों को अंदर से बहुत ज़्यादा शांति मिलती है मुझे ये सब चीज़ें करने से, एक पॉजिटिव वाइब्रेशन हो जाता है मेरे अंदर और घर में भी एक पॉजिटिव एनर्जी रहती है, तो बहुत अच्छा रहता है ये सब चीज़ें। तो बस वो मैं अपने अंदर की जो सेटिस्फेक्शन है ना, अपना इनर सेटिस्फेक्शन और इनर एनर्जी के लिए मैं ये सब चीज़ें करती हूँ, इससे मुझे बहुत अच्छा लगता है। बस ये सब करने के बाद, दूध वगैरह सब चढ़ाने के बाद फिर से एक बार उनको जल से अच्छे से उनको अभिषेक कर लेती हूँ और अच्छे से वो साफ़ हो जाते हैं। और पीली चीज़ों का महत्व ज़्यादा रहता है गुरुवार के दिन, तो बस इन लोग को सब अभिषेक अच्छे से सारे भगवानों को अभिषेक करके इनको अच्छे से कपड़े से पोंछ के इनमें फिर से एक बार टीका लगाती हूँ। चंदन का टीका है, अक्षत से टीका लगा दिया, कुमकुम से टीका लगा दिया। तो जिन जिन भगवानों को, कुछ भगवानों को कुमकुम नहीं चढ़ते हैं, ऐसे करके जो जो भगवानों को जो जो चढ़ते हैं उस हिसाब से मैं चढ़ा लेती हूँ। और ये देखिए जैसे चंदन से मैं टीका कर रही हूँ शिवलिंग पे, तो बस ऐसा मुझे लगता है कि मैं मतलब उनकी कर रही हूँ और वो मेरी मतलब वो उन, उनको पूरा ध्यान है, मैं जो कर रही हूँ वो उनको पता है। पीले फूल चढ़ा दिए मैंने, तो हर चीज़ मतलब मुझे ऐसा लगता है कि मैं उनसे जैसे बात कर रही हूँ, ये फीलिंग आती है मेरे अंदर। भगवानों को मैं कुछ भी कर, मतलब उनकी सेवा करती हूँ ना, तो मुझे अंदर से बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और दो दीपक हमेशा मैं जलाती हूँ, एक शनि भगवान के लिए जलाती हूँ, ये कम से कम पंद्रह साल से ऊपर हो गए मुझे जलाते जलाते, और एक मैं सारे भगवानों के लिए दीपक जलाती हूँ। तो इस तरीके से मैंने इनके सब कर दिया, टीका लगा दिया, तिलक कर दिया और पीले फूल चढ़ा दिए। और पीले फूल बहुत ज़्यादा आज विशेष महत्व रखते हैं विष्णु भगवान के लिए। बाल कृष्ण का रूप है विष्णु भगवान, तो बाल कृष्ण को चढ़ा दिया, विष्णु भगवान को चढ़ा दिया, एक ही बात है। सुबह सुबह केले के पेड़ की मैं पूजा वैसे भी कर ही लेती हूँ, तो बस इन सबको मैं टीका कर दिया। मीनाक्षी देवी है, इनको मैं कुमकुम चढ़ा देती हूँ।
हनुमान जी हैं मतलब ये अपने अपने हिसाब से सारे भगवानों को जिस जिस मतलब चीज़ें चढ़ती हैं उन पे वो वो चीज़ें मैं चढ़ा देती हूँ। और बस इनको ये सब चढ़ा के अगरबत्ती वगैरह दिखा के आरती करना, ये सुबह का काम है मेरा। और पीले फूल मैं ज़रूर रखती हूँ संभाल के कि पीले फूल मुझे चाहिए, कई बार नहीं रहते तो पहले ही दिन मैं लेके रख लेती हूँ, फ्रिज में रख लेती हूँ मैं। और ब्लू कलर का जो फूल है गणेश बेल, ये मेरे घर लगे हैं, कई बार लगते हैं कई बार नहीं खिलते हैं, तो इस बार देखिए खिला है तो मैंने चढ़ा दिया। और अगरबत्ती दिखा के मैंने आरती कर लिया है। और आरती करके अब मैं आ गई हूँ किचन में। हाँ, ये आरती कर लिया मैंने, अगरबत्ती लगा दिया है और बस किचन में आ गई मैं। और किचन में आके मैंने चाय चढ़ा दिया है। एज़ यूजुअल सबके यहाँ चाय बनती होगी सुबह सुबह, तो चाय बना लिया। साथ में चाय के साथ साथ मैंने थोड़े से ये फ्राई कर लिए हैं मखाने, मूंगफली और बादाम को। तो उसमें एक चम्मच घी डाल के ऐसे ही फ्राई कर लेती हूँ मैं। तो सुबह मैं नाश्ता वगैरह तो कुछ भी नहीं करती हूँ, क्योंकि फास्ट में तो कोई भी नहीं करता होगा। तो बस मैं सुबह सुबह घी में थोड़ा सा इसको फ्राई करके रख लेती हूँ और बस वही खाती हूँ मैं। तो एक चम्मच घी में मैंने थोड़ी सी मूंगफली और बादाम डाल के सबसे पहले तो फ्राई कर लिया है। और थोड़ा सा ये हो जाएगा तो इनको अलग करके फिर से एक चम्मच घी डाल के मैं मखाने को भूंज लूँगी। तो मखाने जब तक थोड़ी सी क्रिस्पी ना हो जाए ना, बस तब तक हमें भूनना पड़ता है। तो इससे क्या है, मखाने से क्या हमें मतलब एनर्जी भी बहुत मिलती है हमको। और मूंगफली तो वैसे ही बहुत अच्छा रहता है, बोलते हैं ना फास्ट वगैरह में आप खाओ तो थोड़ा सा हैवी भी रहता है पेट में, जल्दी भूख नहीं लगती है। तो थोड़ा सा आप इसको खा लो, ये जितना मैं बना रही पूरा नहीं खाऊंगी, बस थोड़ा सा मैं लेती हूँ, आधी कटोरी के करीब ही मैं खाती हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं खाती हूँ। और बस चाय पी लेती हूँ। तो इसको अच्छे से फ्राई कर रही हूँ मैं जब तक थोड़ी सी क्रिस्पी ना हो जाए। और घी में कर लो ना तो थोड़ा सा एनर्जी बनी रहती है, तेल में भी करके हम खा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। अब एक और स्पून मैंने घी डाल दिया है और इसमें मैं मखाने को फ्राई कर लूँगी। और मखाने को हमें तब तक भूनना है जब तक एकदम वो टूटने ना लग जाए। हाथ से हम जैसे उसको करते हैं ना तो वो चूर चूर हो जाते हैं ना, वैसे तब तक करना रहता है। तो बिल्कुल धीमी आंच में हम उसको चला चला के अच्छे से क्रिस्पी कर लेंगे। अब ये देखिए टूटने लग गया ना, बस ये हो गया, समझ लीजिए मखाने तैयार हो गया। तो बस एक ही टाइम तो खाना है मुझे, तो खाने की तैयारी तो मैं शाम को ही कर लेती हूँ और खाती भी शाम को ही हूँ। तो बस इसको मैंने नमक डाल के थोड़ा सा सेंधा नमक डालती हूँ मैं और टॉस कर लिया है। और बस टॉस करने के बाद चाय के साथ मैंने इसे ले लिया है, चाय और मखाने। ये हो गया समझ लीजिए मेरे लिए नाश्ता समझ लीजिए या जो भी समझ लीजिए, सुबह सुबह बस ये दोनों मैं ले लेती हूँ। और उसके बाद फिर खाने की तैयारी, इन लोगों का एज़ यूजुअल नाश्ता बनेगा और मैं बस एक चाय लेती हूँ, एक कप चाय के साथ इसको मैं ले लेती हूँ। और बस उसके बाद इन लोग के लिए नाश्ता वगैरह सब बना दिया, वो सब मैंने तैयारी पहले कर लिए थे, पराठे वगैरह इन लोग के लिए बना दिए थे।
तो इन लोग ने तो चाय और पराठा खा लिया साथ में। आ, मैंने चाय ले लिया और यही चीज़ जो मैंने टॉस करके आपको दिखाया ना अभी मखाने भुजे हुए मखाने ये मैं ले लेती हूँ। तो बस ये सब होने के बाद आप लोग के यहाँ भी यही सब चलता होगा। और गुरुवार के फास्ट में आप लोग क्या खाते हो आप लोग ज़रूर कमेंट करके मुझे बताना क्योंकि सबके यहाँ अलग अलग चलता है। आ, मैं कई बार नहीं भी लेती हूँ और उसके बाद देखिए खाने में मैंने सब कुछ रखा है कद्दू की सब्जी क्योंकि पीला खाना खाना है आलू की सब्जी चने की दाल की दाल गुड़ और पराठे के साथ। अब ये रूम भी थोड़ा सा मैंने क्लीन कर लिया गर्मी बहुत पड़ रही है तो हम लोग नीचे शिफ्ट हो गए तो अब नीचे ही सोएँगे क्योंकि ऊपर अब नहीं सोते बनता है बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है। तो बस नीचे आ गए साफ़ सफाई कर लिया और नीचे अच्छा ठंडा लगता है तो बढ़िया नीचे ही सोते हैं। और देखिए गुजिया मेरी बनी नहीं थी होली में तो मैं गुजिया की तैयारी कर रही हूँ। रवे में मैंने थोड़े से मावा और घी डाल के इसको थोड़ा सा भूंज लिया है और भूंज के बाद स्टफिंग के लिए और इसी में सब ड्राई फ्रूट्स मिला के मैंने गुजिया तैयार कर लिया। ये स्पून जो दिखा रही हूँ ना मैं आपको, ये स्पून हमारी मदर इन लॉ का है। अरे ये इतना अच्छा स्पून है ना, इसको बहुत संभाल के रखती हूँ मैं। हमारे यहाँ जो मम्मी है ना, मतलब पहले जो मम्मी थी वो मतलब समझ लो इसी से गुजिया बनाती थी और गुजिया फटती नहीं है, उनके टाइम का है ये, तो मैंने इसको बहुत संभाल के रखा है। मम्मी ने बहुत कुछ चीज़ें मुझे सिखाया है, बहुत सारी चीज़ें आती थी मम्मी को। एक तो मम्मी हमारी होम साइंस की टीचर भी थी और वो बहुत कुछ मतलब सोशल साइंस भी था उनका सब्जेक्ट, तो उन्होंने बहुत चीज़ें सिखाई है। तो ये गुजिया भी मेरी तैयार हो गई, रेडी हो गई है स्टफिंग के लिए, क्योंकि गुजिया मुझे बहुत पसंद है और फिर नहीं बनाओ ना फिर लगता रहता है, तो थोड़ा बहुत मैंने उसको बना लिया है। तो गुजिया भी रेडी हो गई है और तीन चीज़ तो बन गए, दो चीज़ तो पहले ही बना लिए थे मैंने, गुड़ के शक्कर पारे और मठरी, तो और गुजिया भी बन गया, तीन हो गए। अब ये चूड़े की तैयारी हो रही है। और इस बार मालूम है फ्रेंड्स मैंने क्या किया, ये क्या बोलते हैं पोहा जो है ना, इसको तो थोड़ा सा मैंने घी में फ्राई कर लिया। उसके बाद उसमें सब कुछ मिलाना है मुझे, मूंगफली भी मिलानी है, मखाने भी मिलाना है, मुरमुरे हो तो मुरमुरे भी मिलाना है, तो मेरे घर मुरमुरा था नहीं, तो मैंने बच्चों को बोला नहीं क्योंकि सबके एग्जाम एग्जाम चल रहे हैं, इन लोग अपने में रेडी रहे। तो मैंने क्या किया, जो namkeen चूड़ा आता है ना, उपास वाला व्रत का चूड़ा जो आता है ना, उसको मैंने उसमें मिक्स कर लिया। तो वो एक चूड़े जैसा हो गया, बिल्कुल बहुत मतलब अच्छा हो गया वो, समझ लीजिए सब कुछ रहता है उसमें, तो आलू भी रहता है उसमें। ये देखिए इसमें जैसे आलू के वो रहते हैं ना चिप्स, आलू के चिप्स भी थे, मूंगफली भी थी और मखाने भी था, मखाने नहीं साबूदाना सॉरी। तो बस वो सब के साथ मैंने इस चूड़े को मिक्स कर लिया। तो ये क्या एक बहुत अच्छा बन गया है। तो अलग से मुझे चूड़ा बनाने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ी, सिर्फ पोहे को ही सेक लिया मैंने। तो एक कंप्लीट चूड़ा बन के रेडी हो गया है और बहुत जल्दी भी बन गया था क्योंकि उसी में मैंने रेडीमेड वाले को इसमें मिक्स कर दिया। तो कभी कभी मैं ऐसे ही करती हूँ, जुगाड़ करती हूँ, कभी कभी टाइम नहीं रहता है ना, तो यही सब चलता रहता है। और ये पूरी रेडी मेरी हो गई है, गुजिया, मठरी, चूड़ा और गुड़ के शक्कर पारे। तो फ्रेंड्स बाय बाय।